नमस्कार, आइए आज हम कच्चे आम का पना बनाएँगे, जो बहुत ही स्वादिष्ट है, गर्मी में फ़ायदेमंद है, जिससे लू नहीं लगता है। आप इसे खट्टा मीठा बना सकते हैं, आप इसे खट्टा भी बना सकते हैं, थोड़ी सी गुड़ या शक्कर भी डाल सकते हैं। बहुत आसान रेसिपी है। तो देखिए, ये कच्चे आम हैं, चार कच्चे आम ली हूँ मैं। और इस कच्चे आम को आप छील के उबाल लीजिए, या आप चारों आम को कुकर में डाल के भी उबाल के हम बनाते हैं, पर उसकी विधि बाद में बताएँगे। आज हम जल्दी है अगर तो किस तरह से बनाना चाहिए, इस तरह से सारे आम को छील लीजिए, उनके छिलके उतार लीजिए। चारों आम को मैं छील ली हूँ। हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कीजिए और हमारे शॉर्ट वीडियो को भी देखिए। प्लीज़ लाइक एवं सब्सक्राइब और शेयर पूरा देख के जाइएगा। देखिए इस तरह से आम को छोटे छोटे टुकड़े में काट लीजिए और दो गिलास के करीब पानी डाल के उबालने के लिए रख दीजिए। देखिए उसके गुठली के साथ ही डाल दीजिए, वो भी पानी में उसके थोड़े बहुत भी गुदा होगा वो उसमें उबल जाएगा। तो दो से तीन मिनट में ही इसमें उबाल आ जाते हैं और आम जो है अच्छी तरह से गल जाता है। देखिए कितने अच्छे से उबाल आ गया है। बस दो मिनट में उबाल आ जाते हैं आम में। तेज़ आंच में कर लीजिएगा, जिससे जल्दी भी गल जाते हैं। देखिए पूरे अच्छे से दो मिनट के अंदर में पक गए। बहुत तेज़ गरम, इसलिए मैं उसे चाकू की नोक से बता रही हूँ कि किस तरह से ये गल चुके हैं। चम्मच की सहायता से ही छूना। देखिए पूरे आम अच्छी तरह से पक चुके हैं और उसके पानी को फेंकना नहीं है। इसी पानी से हम आम पना बनाएँगे। इसमें पुदीना डालेंगे। आप चाहे तो कच्चा पुदीना को थोड़ा सा पीस कर मिला सकते हैं, या पुदीने का अर्क जो मिलता है मार्केट में उसे भी थोड़ा सा डाल दीजिए। देखिए पूरे ही अच्छे तरीक़ा से ये गल चुका है। ठंडा होने के बाद इसमें हाथ डालिएगा और थोड़ी ठंडी पानी भी डाल दीजिएगा। देखिए पूरी गुठली का जो उसमें गुदा था वो आ गया और उसको छन्नी से छान लेंगे आम की पानी को, और जो बचा हुआ उसका गुदा होगा आम का उसको हम मिक्सी की जार में अच्छे से एक बार घुमा देंगे। और आप मीठा पसंद करते हैं तो चार पाँच चम्मच शक्कर डाल दीजिए और साथ में पीस लीजिए। और नहीं पसंद करते हैं तो खाली ऐसे ही पीस लीजिए। ये देखिए कितने अच्छे से पूरा पीस चुका है। जो आम का बचा हुआ रस है, पानी में जो था उसको मैं डाल के इसमें मिला रही हूँ। बहुत अच्छे से बन गया है, गाढ़ा भी है। और उसको मैं जीरा से आधा चम्मच तेल डालकर जीरा से फ्राई कर दूँगी, जो स्वाद को बढ़ा देता है। आप पीसी हुई जीरा भी डाल सकते हैं, आपको जैसे अच्छा लगे। इसमें काला नमक और खाने वाला सिंपल नमक भी डालिए और शक्कर को आप बाद में अपने पीने के टाइम डाल सकते हैं, जिन्हें मीठा पसंद है और जिन्हें खट्टा पसंद है। सॉरी, कच्चे आम का पना। देखिए कितने अच्छे से बन गया है। ये काला नमक है, अपने स्वाद अनुसार डालिएगा, बाद में भी कम ज़्यादा जैसा भी ज़रूरत हो डाल सकते हैं। ये काला नमक है और ये नॉर्मल नमक है जो हम खाने में उपयोग करते हैं। आपको जैसी आवश्यकता है वो वैसी डाल सकते हैं। इसमें शक्कर या गुड़ भी मिला सकते हैं। ये शरीर को गर्मी से और लू से बचाता है। कच्चे आम का पना गर्मी के दिनों में ज़रूर पीजिए। देखिए कितने अच्छे से पना तैयार है। कई गिलास पना है, छोटे-छोटे गिलास है। इसमें छः से सात गिलास बन चुके हैं। बहुत ही स्वादिष्ट लगता है। ये पुदीना का पत्ती है, थोड़ा सा पीस के डाल दीजिए या ऐसे ही इसका स्वाद इसमें आ जाता है। फ्रिज में रख दीजिएगा, ठंडा होने के बाद पीने में और मज़ा आता है। तो प्लीज़ हमारे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, शॉर्ट वीडियो को भी जाके ज़रूर देखिए। कच्चे आम का पना ज़रूर पीजिए, गर्मी और लू से बचना चाहते हैं तो। देखिए कितना स्वादिष्ट है, बिल्कुल ओरिजिनल आम का पना है। Thank you so much, enjoy कीजिए।